हाई फ्रेंड्स मेरी क्रिस्मस टू यू आज हम लोग इस क्रिस्मस डेक आफसर पे कुछ हाटकर शॉपिंग करते हैं हम लोग आज स्ट्रीट शॉपिंग जिसमें ट्रेडिशनल चानिया चोली और आटिफिस्यल जोएलरी का शॉपिंग करेंगे येस फ्रेंड्स यू आर मोस्ट वेलकम टू गूगल केर तो चलिए सबसे पहले इस तरह का शॉपिंग को देखने के लिए हम लोग लोग गाडन चलते हैं जिसका लोकेशन हम लोग इस तरह से समझते हैं यहां आमदावाद रेल्वे स्टेशन से 4.7 किलो मीटर पाली टर्मीनस से 1.9 किलो मीटर और आमदावाद एयरपोर्ट से 13 किलो मीटर है यहां मार्केट लगवाद 300 से 400 मीटर में फैला हुआ है जो कि लोग गाडन के बॉंडरी से सटकर दोनों तरफ है रोट के दोनों साइड है और यहां पर जैसे हम लोग मार्केट में गुशते हैं तो सबसे पहले यहां का ट्रेडिशनल और ऑथेंटिक गुजराती चानिया चोली का मार्केट देखते हैं और हाँ दोस्तों आपको यह भी बता दो यह एक bargaining का market है तो आप यहाँ पर bargaining करने में थोरा भी सरम ना करें और जैसा कि screen पर दिखाया जा रहा है यहाँ पर तरह तरह के set वाले चानिया चोली भी मिलते हैं और अपने मुताविक अलगलग combination को भी लेकर एक set बना सकते हैं और यहाँ पर आप हर तरह के ट्रेडिशनल चानिया चोली को देख सकते हैं जिनका रेंज 500 से स्टार्ट होकर लगवग 12000-2000 तक जाता है और इस चानिया चोली का रेट उसमें किये गए काम और मीरर वर्क के उपर भी डिपेंड करता है तो चलिए हम लोग शॉपिंग को जार क्पाई करते हुए आगे चलते हैं और आप मानो यहां पर एक नहीं कम से कम 15-20 दुकान है जिसमें आप तरह-टरह के चानिया-चोली को देख सकते हैं और आगे जाने पर आप स्कट्स के भी दुकान को देख सकते हैं इस तरह के परिधान को आप किसी भी festive officer पर पहन सकते हैं और आप normal day में भी इसे पहन सकते हैं मैं आपको यह बिल्कुल बता देना चाहता हूँ कि यहां जिस rate पर आप इस सारे कपरे को पास सकते हैं आप किसी भी mall लिया किसी भी दुकान में जाकर इस rate पर इस कपरों को नहीं पास सकते हैं और यहां का दुकान दार किसी भी कपरे को दिखाने में ठकते नहीं आप उन्हें चाहे जितना भी कपरा बोले वो आपको दिखा सकते हैं जैसा कि यहां पर एक दुकान दार कपरे को दिखा रहा है आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि यहाँ एक दूपट्टा को दुकंदार कितनी अच्छी तरीके से डिस्पले कर रहा है और आपको मन करेगा कि आप हर दूपट्टा में से कम से कम एक कप्रा जरूर खरीद ले यहाँ पर दुपट्ट्टा का collection का तो कहना ही क्या यहाँ पर हर तरह के दुपट्टा अवलेवल थे traditional से लेकर normal day में यूज होने वाले भी सारे दुपट्टा यहाँ अवलेवल थे बस आपको जोषवत ही थोरी से bargaining की और law garden पहुंचने की तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि इस तरह से दुपट्टा को डिस्प्ले किया गया है और यह बिल्कुल रंग बिरंगा हर स्टाइल का दुपट्टा यहाँ पर अफलेवल था तो चलिए हम लोग सौपिंग को जारी रखते हैं और इस मार्केट को धिरे धिरे करके और ज़्यादा एक्सप्लोर करते हैं यह दुपट्टा जो स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है मात्र डेर सो रुपे का था और इतना अच्छा दुपट्टा आप कहीं भी मार्केट से इस रेट पर नहीं पास सकते हैं यहाँ पर ब्रोकेड था था बनार्सी सील्क टैप का भी दुपट्टा अबलेवल था इसके बाद जब हम लोग आगे बरते हैं तो नए पटन के सॉल भी देखते हैं और जिसे बहुत ही कम रेट पे खरिदा जा सकता है इस तरह के कलेक्शन को देखकर आपका मन बिल्कुल खरिदने को करेगा सॉल को देखने के बाद जब आगे बरते हैं तो हम लोग ट्रेडिशनल बेट सीट भी देखते हैं तो वहाँ पे तरह तरह के बेट सीट का अलग अलग कलेक्शन देखते हैं और यहाँ बिल्कुल डिस्पले किया गया है जिसे आप बिल्कुल अच्छी तरीके से देख सकते हैं उसके बाद आगे बरने पर फैंसी और ट्रेडिशनल बलाउज भी अवलेवल थे जिसे आप यहाँ पर बहुत ही किफाइटी रेट पर पास सकते हैं और हर तरह के डिजाइन और न्यू कलेक्शन आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं पूरुस लोग को भी हतास होने का जोरत ने यहाँ पर उनका भी कुछ ध्यान रखा गया है और यहाँ पर आप ट्रेडिशनल जैकेट भी देख सकते हैं जो यहाँ पर स्क्रीन पर दिखाया जा सकता है और इसे आप किसी भी खास मौके पर पहन सकते हैं पर पास करके जब शेश्टीब का महाल हो तो आप बिल्कुल इस तरह के परिधान को धारन कर सकते हैं इसके बाद जब हम लोग आके बरते हैं तो बैक का कलेक्शन का गाना ही क्या वो भी बिल्कुल ट्रेडिशनल मैं तो एक कहूंगा कि आप जबी भी अहमदाबाद में आओ तो कम से कम लोग गार्डेन में एक वार आप जरूर आओ और यहाँ पर खरिदारी का मज़ा एक वार तो आप लेही सकते हैं सबसे बरी बात यह है दोस्तों कि यहाँ का दुकंदार बिल्कुल ही सपोर्टिव होते हैं और आपको तरह-तरह के कलेक्शन दिखाने में बिल्कुल भी हिचकी चाते नहीं हैं जैसा कि यहाँ पर एक दुकंदार अपने गरहा को दिखा रहा है उसके बार जब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो कुर्ति का भी कलेक्शन देखने को मिलता है और इसी तरह का सौपिंग को अगर आप देखना चाहते हैं तो उपर के आई बटन को प्रेश करकर हमदावाद का फैसन स्ट्रीट के सौपिंग के बारे में आप जान सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दिया गया है जिसे की आप क्लिक करकर उसके बारे में जान सकते हैं और यहाँ पर तरह तरह के पैंट भी हम लेबल थे और दोस्तों जैसे ही हम लोग आगे बरते हैं तो लेडिस का गहना हाँ जी आटिफिसियल उक्सिडाइज वेलरी का तो कहना ही किया था वह बिल्कुल ही मन को मुह लेने वाला था जिसका दाम केवल सो रुपिया से स्टार्ट था और आप यहाँ पर तरह तरह के कंगन को भी देख सकते हैं मिला जुला कर वोले तो यहाँ पर लेडिस के हर तरह के समान अवलेवल हैं आप यहाँ पर स्क्रीन पर दिखाए गए जी वेलरी को एक एक करके बिल्कुल देख सकते हैं रोड के दूसरी तरफ जब हम लोग जाते हैं तो वहाँ पर लेडिस जुत्ती और सेंडल का कलेक्शन का तो कहना ही क्या आप जैसे ही वहाँ पर जाते हैं तो सबसे पहले आपको सुफ्ट सुज का कलेक्शन मिलेगा जीसे आप बिल्कुल अपना बना सकते हैं उसके बाद हम लोग एक जगा देखते हैं कि ट्रेडिसनल लेडिस जुत्ती का भी कलेक्शन बिल्कुल ही मनमोहक होता है जीसे देखकर आपको मन करेगा कि एक जोरा जुत्ती आप तो जरूर ले सकते हैं और यहाँ पर स्क्रीन पर डेली यूज किये जाने वेले जुत्ती का भी कलेक्शन को दिखाया जा रहा है और वो भी मात्र 300 से 400 रुपिया में अवलेवल था आपको बस थोरा सा बर्गेनिंग करने का जुरत है और उसके बाद जब हम लोग आगे बरते हैं तो तरह तरह के सेंडल और जुत्ती का भी कलेक्शन देखने को मिलता है और इस तरह के सेंडल आप मार्केट में जाएंगा तो कम से कम आपका 600-700 से स्टार्ट ही होगा और ना जाने कितना दम तक मिलेगा आप जो स्क्रीन पर इस सेंडल को देख रहे हैं मात्र डेर सो रूपे एक का है जिसे कि आप यहाँ पर एक लेडी के द्वारा ट्राइ करते हुए देख सकते हैं और यहाँ डिखने में कितना ही सुन्दर है और हाँ दोस्तों आपको यह भी बता दू कि आप अगर एक वार दुकंदार से ट्राइ करने के लिए मांगते हैं तो यहाँ जरूरी नहीं है कि वह दुकंदार आपके पिछे पर जाएगा और आपको लेना ही होगा और आगे बढ़ते हैं तो एक वेल्ट वाले मुलकात होती है जो कि 60 रुपे में केवल वेल्ट को बेच रहा था तो आप यहाँ पर हर तरह के सेंडल और जुत्ते को देखिए और आप मेरे कमेंट वाक्स में जरूर लिखिए कि आप किस सहर से हैं और आपके सहर में इस तरह के जुत्ती और सेंडल का दाम किसी भी मॉल या दुकान में कितना होता है और दोस्तों इसी बीच आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और वेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं तो चलिए हम लोग अपने सौपिंग को जारी करते हुए आगे बरते हैं और हम लोग आगे देखते हैं कि थोड़ा सा हट कर लेडी लोग का जूती भी अवलेवल था उसके बाद जब हम लोग आगे बरते हैं तो इयरिंग का कलेक्शन को देखते हैं जिसका दामात्र तीस रुपिया से स्टार्ट होता है और पचास से साथ रुपे में बहुत ही अच्छा यरिंग का कलेक्शन आपके पास हो जाता और आप अपने सौपिंग को ब्रेक देने के लिए बीज में पॉपकरन का भी मजा ले सकते हैं वो भी केवल दस रुपे में और उस साथ आप सोडा का भी मजा ले सकते हैं और अपने सौपिंग को जारी करते हुए हम लोग दूसरे यरिंग के स्टॉल पे चलते हैं और वहां का कलेक्शन को देखते हैं यह रिंग खरीदने के बाद जब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो स्मॉल हैंड पर्स भी अब लेवल था जिसे आप केवल सो रुप्या देकर अपना बना सकते हैं और उसके बाद इस स्क्रीन पर जो दिखाया जा रहा है उस पर्स को आप केवल डेर सो रुपे में अपना बना सकते हैं यह बिल्कुल ही निव एराइवल था और यह मन को बिल्कुल ही भाज आने वाला था उसके बाद जब आगे आप ठक जाते हैं तो लास्ट में आप छोले कुल्चे का भी मजा ले सकते हैं ओभी मात्र 40 रुपे में और हाँ दोस्तों छोले कुल्चे के लिए थोरा सा इंतजार करना परेगा क्योंकि इस दुकान पर बहुत ही भीर होती है और उसके बाद जब यहां पर बाता दू कि यहां पर बैठने का बहुत ही उत्तम वेवस्त की गयी है और यहां पर आपो कम से कम आधा गंटा तो जरूर विटा आ और यहां पर बच्चों के लिए भी थेन देंगे के लिए टरह तरह के जूले का भी व्यार किया गिया है और आग्या आप जैसे ही चलते हैं तो यहां पर हर तरा के जूले को आप देख सकते हैं और अगर आप gym के सोखीन है तो यहाँ पर open public gym का भी वेवस्ता किया गिया है इस तरह से दोस्तों Google Care Team का यह कोशिस रहा है कि आपको low garden के market और low garden को हर तरीके से बताया और दिखाया जा सके अगर आपको यहाँ मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजी अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजी और इस तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए निचे दिये गए वेल आइकन को जरूर प्रेस कीजी और दोस्तों अंत में Google Care Team की तर अंत में